कि कोई दीवाना कहता है।
नमस्कार आदाब दोस्तों, मैं Mumtaz Naseem और मैं आ रही हूँ 26 नवंबर को बाराबंकी। एक बहुत मशहूर तंजीम है सांझी विरासत, जिसका सातवां All India mushaira कवि सम्मेलन होने जा रहा है।
ध्यान रखिएगा 26 नवंबर जीआईसी ऑडिटोरियम में बाराबंकी सायं आठ बजे।
बाराबंकी ज़िले में मुशायरा और कवि सम्मेलन का चलन शुरू से चलता चला आ रहा है और इसको काफ़ी बढ़ावा दे रहे हैं परवेज़ अहमद, जो कि काफ़ी मशहूर पत्रकार भी हैं और कई भी काम करते हैं और साझी विरासत के नाम से एक प्रोग्राम चला रहे हैं। साझी विरासत क्या है, इसके बारे में ज़रा हमें बताइए।
बहुत शुक्रिया आपका। साझी विरासत असल में हम लोग बिलोंग करते जो हमारा आबाई वतन है वो बाराबंकी है। और बाराबंकी जो है, जो रब है वही राम का संदेश देने वाले सूफ़ी संत हाजी वारिस अली शाह का शहर है, जहाँ देवा और महादेवा दोनों है। तो हमारी जो गंगा जमनी तहजीब है, मिली जुली संस्कृत है, उसका शहर है बाराबंकी। इसीलिए हम लोगों ने अपनी जो तंजीम बनाई थी उसका नाम साझी विरासत रखा था।
लगभग कितने वर्षों से ये चली आ रही है?
2012 में ये तंजीम बनी थी और तब से हम लोग ये सातवां जो है All India mushaira कराने जा रहे हैं, इस बार जो 26 नवंबर को होगा इसका।
जी। इसमें कौन-कौन से मुशायरे में कवि आ रहे हैं, कौन-कौन से शायर आ रहे हैं और इससे पहले जो साल दो साल से कोरोना की वजह से शायद नहीं हुआ था और अब की क्या बड़ा होगा इसके अंदर?
जी। देखिए, ये एक ऐसा मंच है जिसमें हिंदुस्तान के सबसे जो बड़े बड़े शायर और कवि वो तो आते ही हैं, जिसमें मतलब प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब बहुत बार कई बार इसमें आ चुके हैं और राहत इंदौरी साहब इसमें लगातार आते थे, ताहिर फराज साहब और उसके अलावा जो है संतोष आनंद साहब इसमें तशरीफ़ ला चुके हैं, kumarvishwas साहब दूसरी बार इस बार तशरीफ़ ला रहे हैं, इमरान प्रतापगढ़ी साहब आ चुके हैं। तो और उसके अलावा हम लोग जो नए शायर होते हैं जिनमें टैलेंट होता है उनको भी मौका देते हैं इस स्टेज से।
बाराबंकी ज़िले में क्या रिस्पांस मिलता है? इसका कोई अच्छा रिस्पांस मिल रहा है इसीलिए आप लगातार कर रहे हैं या ऐसे ही?
देखिए, दो चीज़ें हैं। एक तो हम प्रमोशन करते हैं अपनी जो हमारी हिंदी और उर्दू भाषा है, हमारी जो लैंग्वेज है उसका प्रमोशन होता है। उसके अलावा जो हमारा नेशनल इंटीग्रिटी है, हमारी जो है गंगा जमनी तहजीब है, उसको बढ़ाने के लिए हम लोग साझी विरासत के बैनर तहत प्रोग्राम करते हैं। और हमारा एक ही मकसद है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में जो है लोग एक दूसरे से जुड़ें और समाज में जो है वो मोहब्बत का पैगाम जाए।
इसमें कैसा सपोर्ट मिलता है पुलिस प्रशासन, शासन प्रशासन का क्या सहयोग रहता है?
सभी लोगों का सहयोग ही रहता है, सहयोग से ये प्रोग्राम होता है। हमारी टीम है, उसमें 18 से 20 लोग हैं और जो
ये टीम है या कमेटी है?
हाँ वही मतलब एक संस्था है और उसमें शहर के बहुत मस्जिद लोग उसमें जुड़े हुए हैं और सभी का एक मोटिव है कि एकता का पैगाम दिया जाए और इस मुशायरे के थ्रू जो है वो मोहब्बत फैलाई जाए। और दूसरा ये है कि बाराबंकी के जो लोग हैं उनके लिए kumarvishwas या इमरान प्रतापगढ़ी या बहुत बड़े वसीम साहब, इन सबको सुनना जो है उनके लिए एक मायने रखता है। तो हम लोग इसलिए यहाँ पे ऐसा प्रोग्राम कराते हैं जो थोड़ा अच्छे लेवल पर हो और सभी आमो ख़ास के लिए प्रोग्राम होता है। हमारा कोई वीआईपी नहीं होता है, जो इसमें आता है, जो मेहमान आते हैं सुनने के लिए, वो सब वीआईपी होते हैं।
इस बार कौन कौन से लोग आ रहे हैं?
देखिए, इस बार kumarvishwas साहब, जो मेन लोगों में kumarvishwas साहब हैं, उनको दूसरी बार हम लोग दावत दे रहे हैं, वो आज तशरीफ़ ला रहे हैं। kumarvishwas के अलावा abrarkashif साहब, डॉक्टर abrarkashif साहब बड़ा नाम है इस वक्त, नज़्म उनकी एक पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा मकबूल हो रही है, तो आप लोग भी सुनेंगे, आप लोगों को भी मौका मिलेगा। उसके अलावा गज़ल के एक बेहतरीन शायर हैं आज़म शाकरी साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, Mumtaz Naseem साहिबा हैं वो तशरीफ़ ला रही हैं, और priyanshu गजेंद्र एक बाराबंकी का एक ऐसा नाम है जो इस वक्त पूरे हिंदुस्तान के स्टेज पे अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहा है, वो हैं उस्मान मिनाई साहब। ऐसे और भी कई लोग हैं, अच्छे नाम हैं, आप सुनेंगे तो आपको मज़ा आएगा।
बाराबंकी ज़िले से कौन से बड़े शायर हैं यहाँ पे?
बाराबंकी ज़िले में जो स्टेज की नुमाइंदगी करने वालों में बड़े नामों हैं, जो मतलब ऐसे तो बहुत अच्छे अच्छे शायर हैं, लेकिन जो स्टेज की नुमाइंदगी, बाराबंकी की नुमाइंदगी पूरे दुनिया में कर रहे हैं, उनमें ये दो नाम तो बहुत मशहूर हैं, priyanshu गजेंद्र और उस्मान मिनाई साहब। इनको हम लोग फिर इस बार मौका दे रहे हैं।
बाराबंकी ज़िले में कैसा इसका रिस्पांस आपको मिल रहा है? लगभग सात वर्षों से आप लगातार करते चले आ रहे हैं और काफ़ी पैसा भी खर्च किया गया है और काफ़ी जगह जगह पे होल्डिंग और बैनर पोस्टर लगाए गए हैं। इस बार क्या लगता है, उस हिसाब से आपको अच्छा रिस्पांस मिलेगा?
ज़रूर मिलेगा और हमेशा मिलता है। बाराबंकी की जो आवाम है वो इस प्रोग्राम से बहुत मोहब्बत करती है, हम लोगों से मोहब्बत करती है और सब लोग आते हैं और आके एंजॉय करते हैं। इसलिए हम लोग कभी इसके लिए कोई पास का सिस्टम नहीं करते हैं, क्योंकि सब जो आ जाएगा पहले आता है वो पहले सीट पाता है। यही हमारा एक सिस्टम है, हमारे लिए सब वीआईपी जितने लोग इस प्रोग्राम में आते हैं बाराबंकी के, सब हम उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और सबका वेलकम करते हैं।
हमारे चैनल के माध्यम से क्या जनता को संदेश देना चाहते हैं?
मैं ये पहले तो आपके चैनल A2Z का बहुत बहुत शुक्रिया, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और हमारा पैगाम जो है इस प्रोग्राम के थ्रू और इस आपके चैनल के थ्रू कि हम सब भाई भाई हैं, हम सब में मोहब्बत कायम रहे। जब मोहब्बत कायम रहेगी तो हमारा ज़िला मजबूत होगा, हमारा प्रदेश मजबूत होगा, हमारा देश मजबूत होगा। इसलिए मोहब्बत को आम करना यही हमारा पैगाम है।